सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। साथियों, रीट की कट ऑफ को लेकर बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, बहुत सारे मित्र बोल रहे हैं कि सर मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, सर मेरे 130 बन रहे हैं, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या? कोई बोल रहा है सर मेरे 110 बन रहे हैं, कोई बोल रहा है मेरे 120, कोई 25, ऐसे ऐसे करके अनेकों कमेंट आ रहे हैं। और कुछ कमेंट ऐसे आ रहे हैं कि sir railway NTPC cut off बहुत हाई गई है, तो क्या रीट की भी हाई जाएगी? इस इनको लेकर बात करेंगे साथियों, और मैं आपको भविष्य की सही दिशा बताऊंगा साथियों। चलिए हम देखते हैं साथियों, एक एक बात को लेकर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं, आपकी जो रीट की कट ऑफ है ना, वो फरवरी के फरवरी के एंडिंग मान सकते हो आप, फरवरी के एंडिंग या मार्च के प्रारंभ तक आपकी जो कट ऑफ है ना साथियों, वो जारी कर दी जाएगी, ठीक है। ये ध्यान रखना, फरवरी के एंड मतलब फरवरी के एंडिंग में या मार्च के प्रारंभ में आपकी जो कट ऑफ आ जाएगी ना। अब साथियों ध्यान देना, मैं बहुत सारे जो मेरे मित्र हैं वो बोल रहे हैं कि सर मेरे तो 115 नंबर हैं, मैं फॉर्म भरूं कि नहीं भरूं, मेरे 110 नंबर हैं सर, मैं फॉर्म भरूं कि नहीं भरूं। अरे भाई, जब आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो आप, तो क्यों नहीं भर रहे हो बताओ मुझे। कल किसने देखा, क्या पता अगर मान लो कि रीट के पद पचास हज़ार हो जाए और कट ऑफ 115 पे आ जाए, ये भी तो हो सकता है ना। हो सकता है कि कल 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 ही रीट के पचास हज़ार पदों की घोषणा कर दे मान लो, और कट ऑफ जो है ना फिर 115 पे आ जाएगी और 115 या 110 पे आ गई, और आपके जो है ना ध्यान रखना आपके 115 नंबर आ रहे थे और आप फॉर्म नहीं भरोगे और आप रह जाओगे, तो फिर कितना दुख होगा आपको। फॉर्म की फीस कितनी लग रही है, मात्र दो सौ रुपये, सौ डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये में ज़्यादा अमाउंट नहीं है। ये आप फॉर्म ज़रूर भरे। जो भी मैं आपसे निवेदन करके कह सकता हूँ कि आप ना जो भी एलिजिबल हो, जो भी वो फॉर्म ज़रूर भरे। सौ दो सौ रुपये को मत देखो, फोकट का दिमाग मत लगाओ, और अभी आप फॉर्म भरने के लिए चले जाओ, ठीक है, और फॉर्म भर दो। पहला तो मेरा सुझाव यही है कि आप फॉर्म ज़रूर से ज़रूर भरे। कोई भी ऐसा बंदा जो एलिजिबल है, चाहे उसके नब्बे नंबर ही क्यों नहीं आ रहे, चाहे वो ओबीसी में है, चाहे उसके नब्बे क्यों नहीं आ रहे, चाहे वो मतलब जनरल में है, किसी भी कैटेगरी में, जैसे अलग अलग जो आप अगर पास हो और रीट में आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो तो आप फॉर्म ज़रूर भरे, ठीक है ना। ये मौके बार बार नहीं मिलते, इसलिए फॉर्म ज़रूर भरे, ठीक है। पहली बात तो फॉर्म की हो गई और आपकी कट ऑफ की हो गई। अब साथियों हम बात करते हैं अगली चीज़ कि ये ये सबसे बड़ा सवाल है साथियों, मेरा सिलेक्शन होगा या क्या? सर मेरे 110 नंबर बन रहे हैं, मेरे 110 नंबर बन रहे हैं, मेरा सिलेक्शन होगा क्या? ये बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, इसका मैं आपको जवाब देने का प्रयास करूंगा साथियों। देखो इसमें मैं बता दूं आपको, मैंने यहाँ पे एक ये लगाया है, आप समझ पा रहे होंगे इसको कि 130 वाले का भी दिमाग चकरा रहा है, 110 वाला बहुत रो रहा है कि सर मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। तो इसी को लेकर साथियों हम देखते हैं। अब मुझे आप एक बात बताओ कि आपके 120 नंबर आ रहे हैं, ठीक है, या 125 नंबर आ रहे हैं आपके, ठीक है, और जैसे कि एनटीपीसी रेलवे की कट ऑफ भी बहुत हाई गई है, अलग अलग यूट्यूब वाले बता रहे थे कि इतनी जाएगी, पचास परसेंट, कोई पचास बता रहा, कोई साठ बता रहा था, लेकिन पता है जब कट ऑफ आई तब कट ऑफ क्या गई है। तो साथियों हम कुछ कह नहीं सकते अब आगे क्या होगा और क्या नहीं होगा। ध्यान रखना क्या होगा और क्या नहीं होगा ये वक्त ही बताएगा साथियों, ध्यान रखना, न तो आप मैं कह सकता हूँ ना आप कह सकते हो, ठीक है ना। अगर आपका सिलेक्शन होगा या सिलेक्शन नहीं होगा ये कौन बताएगा, ये वक्त बताएगा। और ये वक्त कब आएगा, ये फरवरी में आएगा साथियों। अभी मैंने बताया आपको फरवरी या मार्च में ये वक्त आएगा, ठीक है ना साथियों। तो अब आपको क्या करना है साथियों, जैसे कि मैंने बताया कि आपको रेलवे एनटीपीसी की कट ऑफ अधिक, अब देखना यूट्यूब पर हजारों तरह के लोगों ने बताई थी और बताई थी कि अधिकतम सत्तर सत्तर से ऊपर तो शायद ही कोई गया होगा। और जब कट ऑफ आई ना तो आप सबने देखी होगी कट ऑफ कितनी हाई गई है। तो साथियों ध्यान रखना आप क्या करें, अब आपको करना क्या है, अब आपको क्या करना है साथियों, ध्यान रखना आगे की तैयारी करो, ठीक है ना साथियों। ये कट ऑफ जो मैं बता दिया आपको, समय बता दिया, ये तब तक आ जाएगी, तब तक आपकी अपने आगे की तैयारी को कंटिन्यू रखो। जो होगा वो वक्त ही बताएगा, ना मैं बता सकता हूँ ना आप ना बता सकते हैं, कोई भी नहीं बता सकता, ठीक है ना। अब आप समय की बर्बादी ना करें इधर उधर कमेंट करके या इधर लोगों से पूछ के। और वो अच्छा, एक तो ये नया पैटर्न और ये चला कि आपके मार्कशीट भेजो और हम आपकी कट ऑफ बताएंगे। क्यों भाई, आप कैसे कट ऑफ बता दोगे? मैंने मेरी मार्कशीट नहीं भेजी, ऐसे मेरे जैसे हज़ारों लोग हैं जो मार्कशीट नहीं भेजेंगे और आप कट ऑफ कैसे बता सकते हो, नहीं बता सकते हो साथियों। इसलिए आपको ध्यान रखना, अभी क्या करनी है, आगे की प्लानिंग करनी है, प्लानिंग के अनुसार अपनी तैयारी करो और अगली बार टॉप करो। आप आप अगली बार क्या करो साथियों, टॉप करो, ताकि आपको कट ऑफ के झंझट में रहना ही नहीं पड़े, ठीक है ना। टॉप करोगे, टॉप वन अगर आप आते हो तो आपका सिलेक्शन श्योर है, आप कट ऑफ को, आपको कट ऑफ का वेट ही नहीं करना पड़ेगा, ठीक है साथियों। तो ये मेरे विचार थे, ये मेरी दिशा थी कि आप तैयारी को अपनी निरंतर तैयारी रखें। आप ऐसा नहीं सोचें कि कट ऑफ आए सब हो जाएगा आपको। अभी आपका काम क्या है, आपका काम है फॉर्म भरना, तो आप फॉर्म भर दो और आप, आप अपनी तैयारी में लग जाओ वापस। और इस अगली बार टॉप करने का लक्ष्य बनाओगे, टॉप वन मेरी रैंक आएगी और टॉप करूंगा मैं और मेरा सिलेक्शन होगा। फिर अगर नंबर वन आपका आएगा, टॉप करोगे आप, तो आपको कट ऑफ देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक है साथियों। यही मेरे विचार थे और मैं आपको इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो। ये एक मूल, मूल मंत्र है साथियों, क्या होगा और क्या नहीं होगा ये कौन बताएगा, वक्त बताएगा, ठीक है ना। तो आप वक्त का इंतजार करें और अपने काम में लग जाओ, ठीक है साथियों। और एक बता सकता हूँ किस किस का सिलेक्शन होगा, तो ध्यान रखना 120 तक जो है ना वो बहुत अच्छे स्कोर में उसके सिलेक्शन की संभावना पूरी पूरी बनेगी साथियों, ठीक है। धन्यवाद।